हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल masterkirasoi में। तो आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही स्पेशल arbi ke patte ki sabji। आपके यहाँ इसको क्या कहते हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो मैंने यहाँ ले लिया है अंदाजे से बेसन और साथ में डाल दिया है हल्दी, मिर्ची, थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा धनिया का पाउडर और थोड़ा सा हमने यहाँ अजवाइन भी डाला है, थोड़ा सा लहसुन अदरक का पेस्ट और यहाँ हम इसका एकदम गाढ़ा सा घोल बना लेंगे। अब हम हर अरबी के पत्ते पे इस बैटर को लगाएंगे इक्वली। ये देखिए मैंने बहुत ही अच्छे से इस पर हाथों से लगा लिया है। आप इसे ब्रश से भी लगा सकते हैं, लेकिन आप इसे हाथों से लगाएंगे तो बहुत ही अच्छे से लगेगा। सारे पत्ते को एक को सीधा रखेंगे, एक पत्ते को उल्टा रखेंगे और इस तरीके से सारे पत्तों पर हम ये बैटर लगा लेंगे। अब आती है बारी इसको फोल्ड करने की। तो सबसे पहले आपको इसके कॉर्नर्स फोल्ड कर लेने हैं। ये देखिए मैंने इसको चारों तरफ से फोल्ड कर लिया है और इन फोल्ड्स पे भी हम बेसन लगा लेंगे ताकि ये बहुत ही अच्छे से चिपक सके। और इसको आपको फोल्ड करना है ऐसे जिससे कि ये खुल ना पाए। तो ये हमारे अरबी के पत्ते मैंने इस तरीके से सारे फोल्ड कर लिए थे और गर्म पानी डाल दिया था कढ़ाई में उसको बॉयल होने के लिए। मेरे पास कोई छन्नी नहीं थी तो मैंने ये इस तरीके से स्पैचुला ही रख दिया था और इसको थोड़ा सा धागे से बांध दिया था ताकि ये खुले ना जब भी ये भाप से पके तो। तो अब हम इसको डाल देंगे इस जो भी स्पैचुला डाला है मैंने इसके ऊपर। अगर आपके पास छलनी हो तो आप उसमें भी डाल करके या डायरेक्ट आप पानी में डाल करके भी इसको बॉयल कर सकते हैं। तो ये हमारे बहुत ही अच्छे से भाप से पक चुके हैं और इसको मैंने कट करके फ्राई कर लिया है। शैलो फ्राई किया था, आप चाहें तो इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं, लेकिन ये शैलो फ्राई में भी बहुत ही टेस्टी, बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं। तो ये हमारे arbi k pakode तैयार हो चुके हैं, लेकिन आज हम पकौड़े नहीं बना रहे हैं, आज हम arbi ke patte ki sabji बना रहे हैं।
सब्जी में हमने ले लिया था सरसों, लहसुन और काली मिर्च और इसका हमने फाइन सा पेस्ट तैयार कर लिया था।
और यहाँ मैंने डाल दिया है कढ़ाई में सरसों का तेल, साथ में डाल दिया है थोड़ा सा राई और ये जो पेस्ट हमने तैयार किया था ये पेस्ट डाल दिया है। अब हम यहाँ डाल देंगे थोड़ा सा इसमें पानी। उसके बाद हमने डाल दिया है हल्दी, मिर्ची, साथ में धनिया का पाउडर और थोड़ा सा नमक। और इस मसाले को आपको तब तक भुनना है जब तक कि इसमें से तेल ना निकलने लग जाए। अब हमने यहाँ ज़रूरत के हिसाब से इसमें पानी डाल दिया और ये सीक्रेट Ingredient इसमें गया। मैंने डाल दिया है अचार का थोड़ा सा मसाला, आप चाहें तो नींबू भी डाल सकते हैं। और जब इसमें थोड़ा उबाल आ जाए तो हम इसमें अरबी के पत्ते ऐड कर देंगे। दो से तीन मिनट में आपकी ये सब्ज़ी हो जाएगी तैयार और इसे आती है अब सर्व करने की बारी। तो मैंने यहाँ बोल में डाल दिया था चावल, इसके ऊपर ये अरबी के पत्ते। ये सावन के महीने में मुझे तो एकदम मछली का फ्लेवर दे रहा था, मैंने तो काफ़ी पसंद से खाया। अगर आपको भी पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब ज़रूर करना।